हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपकी यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES में। दोस्तों, आज से मैं आप सभी के लिए Class 12th Chemistry से जुड़ा हुआ यूनिट 7 या फिर कह सकते हैं चैप्टर 7 p ब्लॉक के तत्व यानी कि p block elements स्टार्ट करने जा रहा हूं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। तो आपके एनसीईआरटी बुक में जितने भी टॉपिक इस चैप्टर में मेंशन है उन सभी टॉपिक को हम आने वाले दिनों में अलग-अलग पार्ट में देखेंगे। तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको प्लेलिस्ट में p ब्लॉक के तत्व से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक हैं उनके वीडियो मिल जाएंगे। इसके अलावा आपके Class 12th Chemistry से जुड़े हुए और भी टॉपिक और भी चैप्टर से वीडियो मैंने बना रखे हैं और इसके साथ साथ केमिस्ट्री से जुड़े हुए कुछ ऐसे ट्रिक हैं जिससे कि आप आसानी से उनसे जुड़े हुए क्वेश्चन और टॉपिक को सॉल्व कर पाएंगे। तो वो भी वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं।
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि दीर्घाकार आवर्त सारणी, जिसे हम आधुनिक आवर्त सारणी के नाम से जानते हैं, उसे चार ब्लॉक में बांटा गया है। यानी कि जितने भी तत्व हैं उन्हें हम चार ब्लॉक में बांटे हुए हैं। तो वो चार ब्लॉक कौन-कौन से हैं? पहला ब्लॉक है एस ब्लॉक, दूसरा ब्लॉक है पी ब्लॉक, तीसरा है डी ब्लॉक और चौथा है एफ ब्लॉक। तो पिछले क्लास, क्लास इलेवेंथ में आप सभी ने S block, P block, D block और एफ ब्लॉक के बारे में बेसिक रूप से पढ़ा हुआ है, डिटेल में आपने नहीं पढ़ा है। तो आने वाले वीडियो में हम इनके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। आपको मैं यहाँ पर सिर्फ इनके बारे में बेसिक बता दे रहा हूँ। Class 12th के सिलेबस में आपको पी ब्लॉक, डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक पढ़ने हैं। तो आने वाले दिनों में हम बात करेंगे पी ब्लॉक के तत्वों के बारे में और उनके जितने भी गुण हैं और जितनी भी चीज़ें आपके सिलेबस में एनसीईआरटी के दी हुई हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ बेसिक पॉइंट सभी के बारे में बता दे रहा हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एस ब्लॉक के एलिमेंट के बारे में। तो वे तत्व जिनके अंतिम इलेक्ट्रॉन एन एस उपकोष में प्रवेश करते हैं उन्हें हम एस ब्लॉक के तत्व कहते हैं। यानी कि जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करने पर जब आखिरी इलेक्ट्रॉन जो होगा एस उपकोष में प्रवेश करेगा तो ऐसे तत्व कहलाएंगे एस ब्लॉक के तत्व। आइए मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझा देता हूँ। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सोडियम का परमाणु क्रमांक 11 होता है। यदि हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो one S two, two S two, two P six और थ्री एस वन होगा। तो आप देख रहे हैं कि जो आखिरी इलेक्ट्रॉन है वो एस उपकोष में प्रवेश कर रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पर कि आखिरी इलेक्ट्रॉन जो है थ्री एस यानी कि एस उपकोष में प्रवेश कर रहा है। तो जैसा कि मैंने बताया था कि जब आखिरी इलेक्ट्रॉन एस उपकोष में प्रवेश करता है तो उसे हम बोलते हैं एस ब्लॉक के तत्व। तो सोडियम यहाँ पर एस ब्लॉक का तत्व है। वहीं हम बात करें एस ब्लॉक के तत्वों के आवर्त सारणी में स्थान की, तो ये तत्व आवर्त सारणी में पहले और दूसरे वर्ग में आते हैं।
तो जैसा कि आप आवर्त सारणी देख सकते हैं, तो पहला वर्ग ये है और दूसरा वर्ग ये है। इन दोनों वर्ग में एस ब्लॉक के तत्वों को रखा गया है। अगला पॉइंट ये है कि इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करने पर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो एन एस वन से लेकर एन एस टू में प्रवेश करते हैं। यानी कि आप सभी जानते हैं कि जो एस ब्लॉक के तत्व होते हैं उनमें सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो एक जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वो होगा एन एस वन और दूसरा वाला होगा एन एस टू। जैसे पीछे हम लोगों ने देखा कि सोडियम जो था वो एन एस वन का था, क्योंकि उसके बाहरी कोष में जो इलेक्ट्रॉन आ रहा था सिर्फ एक आ रहा था। वहीं अगर मैग्नीशियम का एग्जाम्पल ले लें तो वो आएगा एन एस टू का एग्जाम्पल। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट कह रहा है कि पहले वर्ग के तत्वों को क्षार धातु कहते हैं और इनकी ऑक्सीकरण अवस्था प्लस वन होती है। वहीं दूसरे वर्ग के तत्वों को हम क्षारीय मृदा धातु कहते हैं और इनकी ऑक्सीकरण संख्या प्लस टू होती है। अब इन्हें क्षार धातु क्यों कहा जाता है, आइए समझते हैं। इन्हें क्षार धातु इसलिए कहा जाता है कि जो क्षार धातु है वो लैटिन शब्द एल्कली, और एल्कली का मतलब होता है कास्टिक, यानी कि जितने भी क्षार धातु होते हैं ये पानी से क्रिया करके कास्टिक यानी कि क्षार बनाते हैं। इसलिए एस ब्लॉक के तत्वों को हम क्षार धातु कहते हैं, चाहे वो फर्स्ट ग्रुप के हों चाहे सेकेंड ग्रुप के हों। सेकेंड ग्रुप के जो तत्व हैं उन्हें हम क्षारीय मृदा धातु कहते हैं। आई होप आप सभी ने क्लास इलेवेंथ में पढ़ रखा होगा। यहाँ पर बस मैं बेसिक बता रहा हूँ, अगर आपको डिटेल से पढ़ना है तो इस पर मैं वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। ये तो बात हुई एस ब्लॉक के तत्वों के बारे में। आइए नेक्स्ट हम देखते हैं पी ब्लॉक के तत्व क्या होते हैं। तो पी ब्लॉक के तत्वों के बारे में हम डिटेल से जानेंगे, क्योंकि हमारा जो सिलेबस है, सिलेबस के अकॉर्डिंग पी ब्लॉक के तत्व बहुत ब्रॉड में पढ़ना है, ठीक है। तो इस वजह से हम पी ब्लॉक के तत्वों को बहुत डिटेल से पढ़ेंगे। इसमें पाए जाने वाले जितने भी अलग-अलग ग्रुप हैं, चाहे वो नाइट्रोजन परिवार हो चाहे ऑक्सीजन परिवार हो, उनके बारे में हमें डिटेल से पढ़ना, उनको कैसे बनाया जाता है या उनके यौगिक कैसे बनते हैं, उनके भौतिक गुण क्या है, उनके रासायनिक गुण क्या है, उनका उपयोग कहाँ है। तो जितने भी टॉपिक आपके एनसीईआरटी बुक में मेंशन है उन सभी टॉपिक को हम डिटेल से पढ़ेंगे। तो यदि हम बात करें पी ब्लॉक के तत्वों की, तो वे तत्व जिनके अंतिम इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश में पी उपकोश में भरते हैं उन्हें हम पी ब्लॉक के तत्व कहते हैं। जैसे यदि हम एग्जाम्पल की बात करें तो carbon, nitrogen, oxygen, silicon, phosphorus इत्यादि। तो आइए मैं आपको क्लियर कर दूं कि कैसे ये पी ब्लॉक के तत्व हैं। तो यदि हम कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करने पर हम देखेंगे तो one S two, two S two, two P two. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कार्बन का परमाणु क्रमांक होता है छः। तो यहाँ पर जो एस के आगे वन लिखा है तो ये प्रदर्शित करता है पहले कोष को, यानी कि के, और यहाँ पर आप देख सकते हैं two S two two P लिखा है, तो आगे जो ये दो लिखा है ये दूसरे कोष को प्रदर्शित करता है, यानी कि कोष एल। उसी प्रकार से हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं फास्फोरस का, जिसका परमाणु क्रमांक है पंद्रह, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. तो यहाँ पर आप देखें वन एस पहले कोष को प्रदर्शित करता है, यानी कि ए को प्रदर्शित करता है, टू एस टू पी दूसरे कोष को प्रदर्शित करता है, यानी कि एल कोष को प्रदर्शित करता है, और थ्री एस थ्री पी अगले कोष यानी कि तीसरे कोष को प्रदर्शित करता है, जो कि है एम। तो यहाँ पर आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में देखेंगे, जैसे कार्बन में देखें तो आखिरी इलेक्ट्रॉन किस में जा रहा है, टू पी में, और वहीं फास्फोरस में देखें आखिरी इलेक्ट्रॉन जा रहा है थ्री पी में। तो जो भी इलेक्ट्रॉन है, चाहे कार्बन के हों चाहे फास्फोरस के हों, तो आखिरी इलेक्ट्रॉन पी उपकोष में जा रहा है, इसलिए ये दोनों किस ब्लॉक के तत्व हुए, पी ब्लॉक के तत्व हुए। यदि हम बात करें पी ब्लॉक के तत्वों के आवर्त सारणी में स्थान की, तो पी ब्लॉक के तत्वों को आवर्त सारणी में तेरह से अट्ठारहवें वर्ग में रखा गया है। जैसा कि आप टेबल में देख सकते हैं, ये जो ग्रीन कलर वाला पार्ट दिखाई दे रहा है, तेरह से लेकर अट्ठारह तक के जो समूह है ये आते हैं पी ब्लॉक के तत्व में। यदि हम बात करें इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की, तो पी ब्लॉक के तत्वों के संयोजकता कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P one two six होता है। तो ये बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। हम सभी जानते हैं कि बाह्यतम कोश संयोजी कोश कहलाता है। तो इसके बाह्यतम कोश में एस में दो इलेक्ट्रॉन और पी में एक से लेकर छः तक इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो पी ब्लॉक के अंतर्गत वर्ग तेरह और चौदह को हम क्लास इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं। तो आने वाले दिनों में हम वर्ग पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह जो कि आपके क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में मेंशन है, उसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर मैं आवर्त सारणी से रिलेटेड कुछ कंसेप्ट आपके क्लियर कर दूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो खड़े कॉलम है, जिन्हें हम वर्ग बोलते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं ग्रुप या फिर समूह भी बोला जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है वन टू थ्री फोर करके एटीन, यानी कि आधुनिक जो आवर्त सारणी है उसमें कुल अट्ठारह वर्ग दिए हुए हैं। तो पहले के जो दो वर्ग हैं ये है आपके एस ब्लॉक के तत्व। बीच में आपको ये जो दस वर्ग दिखाई दे रहे हैं ये है डी ब्लॉक, यानी कि तीन से लेके बारह तक। और आवर्त सारणी से बाहर नीचे दो आपको आवर्त दिखाई दे रहे हैं जो है कि लेंथेनाइट और एक्टिनाइट, जो कि एफ ब्लॉक के तत्व है। यहाँ पर आप तेरह से लेकर अट्ठारह के बीच देख सकते हैं आपको पी ब्लॉक के तत्व दिए गए हैं। तो तेरह और चौदह के बारे में आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा हुआ है। यदि बात करें हम क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस की, तो पी ब्लॉक के अंतर्गत हम पंद्रह से लेकर अट्ठारह तक के समूहों के बारे में पढ़ेंगे, जैसे कि वर्ग पंद्रह नाइट्रोजन परिवार, वर्ग सोलह ऑक्सीजन परिवार, वर्ग सत्रह हैलोजन समूह और वर्ग अट्ठारह अक्रिय गैसों का समूह। तो इन सभी टॉपिक के बारे में हम आने वाले दिनों में डिटेल से पढ़ेंगे।
तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इसे शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिएगा और ऊपर की ओर जो ऑल का ऑप्शन है उसे सेलेक्ट कीजिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप पर पहुँचे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।